मुझा आज का प्लैन ऐसा है कि अभी हम लोग बुकल चुके हैं घर से कुछ साथ बजे और हम जा रहे हैं यहां के हाइदराबाद से थोड़ इसी दूर पे एक 50-60 किलो मिटर से एक रेज़न वाय राइजिस्कों को जमा वहते हैं अभी फाल में ही यह अभी मैं सुदो सुदो बिल्किन लिटा चुका हू और मुझे भी भूग लगी है अप्से बुब बहता रहा है दो इटली दो गोंडा हां तिर्णा कि मैं आज चुका हूं यह जंक्शन में जहां पर आप लेफ्ट गए तो नादपूर और वरंगल जा सकते हैं और राइट जो की सीधा है शामिर प्याइट राइट और करीम नगर तो हमें जाना है शामिर पेट कहीं से सीधा तो आखिर कार दोस्तों हम आ चुके हैं अपने एंट्री के तरफ तो यह कुछ छोटा सा चेक पोस्ट यहां भी है यहां पर कोई लोग है नहीं और हम जाते हुए उपर लूप, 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 लूपो आपर खुट कर दो कि अ कि अ थे तो लुट तो लुट कि अ तो आ गए हम कोंडा पुचामा यह 60 km फ्रम हाइदरबाद और एल शो यू कैसा दिखता है हम लोगों ने कुछ उधर से शुरू करा था कि अरांड इधर और फिर आल दो वे थ्रू यह रोड से हम यहां पर आ चुके हैं और देन आप अगर देखेंगे तो यह कुछ जाधा ही बड़ा है और अबॉट टेंट टू फिफ्टीन किलोमेटर्स यह पूरा सर्केल हो सकता है मैं आपको नीचे तक लेके चलता हूं इस वेसे हम लोग नीचे जाएंगे और हम नीचे की तरफ आ चुका है और यह स्टेप्स के तुरू आप और नीचे के तरफ आ चुके हैं अब हमें यह कि लाइन की तुरू नीचे जाना है और पानी के पास तो जाना ही पड़ेगा और मैं एक चीज बता दू कि इन्होंने यहां पे पत्थर बहुत अच्छी से अरेंज करा है मैं आपको दिखाता हूं यह अरेंजमेंट बहुत सही किया हुआ है लाइक आप इसली यहां से चल सकते हो तो सही और स्टेबल है कि कोई यहां से गिर नहीं सकता है गिरा भी तो हर एक पॉइंट पर यहां पर एक फ्लैट है एरिया जहां पर गिरे भी तो बस सकते हैं झाल सकते हैं कर दो... झाल झाल